नमश्वार दोसों आप शिवी का बहुत बहुत श्वागते आप शिवी की जुनकाल में बहुती बड़े महत्पून बदलाओ होने वाले ही जिया दोसों आप शिवी को बता दे कि इस दोरों आप शिवी का भाग स्वेंग महापली हनिमान जी बदलने वाले ही जिया दोसों आप शुबी की जुनकाल में आपको एशा अक्षर लगता था कि हमारे जुनकाल में कोई एशा इंसान नहीं है जो हमारी मदद करी जो हमें हमारे परिशानियों से छुटकरा दिलाने में हमारा शयोग करी दोस्तों कभी कबार आपने जुनकाल में बहुत यदा निराज भी सबसे अच्छा गुनिया था कि आपने हर प्रस्तिती में इश्वर को याद क्या है हनुमान जी कभी भी अपने भक्तों को खाली हाथ अपने द्वार्श नहीं बेचते जिए अगर आपने अच्छे कर्म किये हैं तो दोस्तों हनुमान जी उनका पेड़ा आपको जरूर दिये हैं उन्हें आप शुविकार करें सच्चे दिल से शुविकार करें कि दोस्तों महावली हर्मान जी वाज़िए अगर आपको दे रहा है तो वाज़ कोई छोटी सी वाज़तु नहीं बलकि आपकी जुनकाल के लिए बहुत ही बड़ा विर्शाल चीज है प्रंदु आपको बहुत ही बड़ी प्राप्त होगी परंदु आपको शभी बातों को गौर से सुने होंगे इस वीडियो में आपको जो बाते बताने वाले हैं दोस्तों बहुत एदा ध्यान सुनेगा वर आप इन्हें चूनों लेंगे तो दोस्तों यकीन मानिये यह श्में आपका जिवन बदलने से कोई व्यक्ति रोक नहीं शक्ता और महावली हरुमान जोके शुरबाद आप शुपकी जुनकाल पर शुद रहेगा जे दोस्तों वीडियो के अन्त में हरुमान जी के एक बहुती खास उपाई के बारे में बात करेंगे जोके दोस्तों आप शुपकी जुनकाल के कश्ट को दूर कर देंगे तो दोस्तों शबी बाते अंधर अंधर तक जरू देखेगा उश्य पहले दोस्तों महावली हरुमान जी के योग बन रहे हैं दोस्तों पुरानी गलतियों से सीख लेकर आप अपनी कार पर नाली में बहतरिन पर विर्तन लाएंगे बीमा निवेश तोता जमिन ज्यादा जिसी गतिद्यों में यश में वैस्ता बने रहेगी शाथी दोपर के बाद का कुछ शमय जो है असमंजस की स्थ तो यह में प्रगति लाने के लिए आपको गरता के शाथ अपनी इक्षा सकती को भी बढ़ाना होगा जिन बातों के लिए आपको दोसरों पर निर्वर रहना पड़ता है उन बातों को अपने नियंत्रम में लाने की कोशिज काम की गतिद्धी धिमी कर शकति है दोस्तों आ आपको मिल रहे मूंके का फायदा उठा कर आप आगे बढ़ते रहें। इसको प्रांद दोस्तों यश्में आपके लिए युश्में होंगे। दोस्तों यश्में आपको वेकार भी करना पड़ सकते हैं जो कि आप नहीं चाहते हैं। दोस्तों यश्में कोई निरले बिल्कुल ना लें। इनसे आपका नुक्षान हो शकता है। और यह निवेश जो है दोस्तों आपके लिए उत्तम शावित होगा। दोस्तों यश्में कोई निरले गलत भी हो शकता है। दोस्तों मन पर बढ़ता तनाव ड्रावने शपने दिखा शकता है। दोस्तों आपको दिखे शपनों का कोई भी आप अर्थ ना निकालें। क्योंकि यह किशी भी तरह का संकेत नहीं है। दोस्तों माता पिता की पेरिणा तथा शयोग आपको आगे बढ़ने में यश्में मदद करेगा। धार्मिक तथा अध्यात्मिक कारियों में आपकी रूची बढ़ेगी। ससुराल पक्ष में किसी कारकरम में शामिल होने का उश्वर भी आपको प्राप्त होगा। साथी दोस्तों घर में किसी अतित्थी आने की शबावना है जिसे घर का वातार अने यश्में सुखत रहेगा। इसको प्राप्ती दोस्तों यश्में किसी नई दिकी के साथ छोटी सी बात को लेकर तनाव भी रह सकता है। आपके कोई महत्पुन बात यश्में उजागर हो शकती है। इसलिए दोस्तों हर कारी में शावधानी से या फिर सोच समझकर कारी करें यह बहतर होंगे। खर्चों के अधिक्ता यश्में रह सकती है। जिसे किसी से पैसा उधार भी लेना पड़ सकता है। इसकी प्रान दोस्तों यश्में आपके लिज़े समय होंगे। आपके केरियर को लेकर अगर बात करें तो दोस्तों यश्में कारेस्था पर आपकी परतिश्टा बढ़ेगी तथा अपने विरिदियों पर आप जो हावी रहेंगे। काम काज में कर्ज की इस्तिती ना अने दे बैदर होगा कि जिसा चल रहा है उसी पर संतुस रखें। दोस्तों नोकरी पेशा व्यक्तियों के उपर काम का दबदबा यश में रहेगा। इसके उपराद दोस्तों यश में आपके केरिल के लिए जो समय होगे आपके व्यक्तियों के व्यक्तियों के व्यक्तियों रहेगे। करमचारियों तो था स्ययोगियों की गतिदियों को नदर अंदाज बिलकुल ना करें। आप पर कोई जूठा सा आरोब यश में लग सकता है। यश में आपके दूर होगे तो दोस्तों काम के परति अपना लगाव यश में आप बनाई रखें। यश में बनी रहेगी। बिवात तता व्यर्त की काशोनी से यश में बचें घर में मेहमानों की आगवन भी हो शकती है। यश में घर का महौल खुश्टमा बना रहेगा तता घर के सबीश अदस्यों का आपसे समाज़स घर की वैस्ता को उचित बना कर रखेगा। प्रेम पंशंगों में पढ़कर अपना केरियर चोपट यश में ना करें। यह आपके लिए बहतर होंगे। इश कुप्राण दोस्तों यह श में आपके लव लाइब तली शमय होंगे। दोस्तों पती पतनी की बीच नई दक्यां बढ़ेंगी। परिवार के शद्दस्यों के शाथ शमाजी के दिदियों तथा मरण रोजन समधी कारियों में खुश्णमा श्रमय वहतर होगा। तो यह दोस्तों बात करते हैं। महाबली हर्मान जी के एक बहुती खाश उपाई के बारे में। यह दोस्तों इन उपाई को आप किसी भी दिन कर सकते हैं। लेकिन अगर आप मंगलवार या फिर शनिवार के दिन करेंगे तो बहुत ही बहतर होगा। दोस्तों आप लाल गाई को गुड के शाथ रोटे कि लाएं यह आपके लिए बहुत ही शुब होगा। दोस्तों इस उपाई को करने से मंगल से सम्मझेट जो भी आपकी जुनकाल में दोसें हुआ दूर होंगे और घर में शुक्सांती बने रहेगी जुनकाल में आपको जो भी लाप के मोके दिख नहीं रहे हैं। दोस्वों सभी दिखेंगे तो दोस्वों इन उपाएं को याश में आप जरूर ही ध्यान से किजेगा तो दोस्वों आज के लिए इतना है फिर मिलते नई वीडियो में